2009 के बाद सरंडा में मिशन एनाकोंडा आता है। तो मिशन एनाकोंडा में निश्चित तौर पर अत्याचार तो हुआ और उसी दरमियान बलिबा गांव से मंगल होनाका को चबूतरा में बैठा हुआ था, वहाँ से उठा करके लेके चले जाता है और पता नहीं क्या परिस्थिति बनती है, उसका इनकाउंटर कर दिया जाता है। और सरंडा में एक हाहाकार जो है मचता है, पूरा सरंडा खाली हो जाता है। तो हमने देखा तो बड़ा अफसोस लगा कि कोई भी जनप्रतिनिधि ने इस मामले को सदन में नहीं उठा रहा है या वहाँ जा कर के इंक्वायरी भी नहीं कर रहा है कि क्यों ऐसा हो रहा है। तो हमने पहल करते हुए वहाँ के मुंडा मान की लोगों को यहाँ बुलाया, जिला परिषद को, मुखिया को बुलाया और हम लोगों ने कहा कि भाई जो नक्सल नहीं है उनके साथ तो इस तरह का अत्याचार नहीं होना चाहिए। इसको लेकर के हम लोगों ने ह्यूमन राइट्स कमीशन को चिट्ठी मानवाधिकार कार्यकर्ता ग्लेडसन डुंगडुंग के माध्यम से लिखा और वहाँ से ममता बनर्जी, ओ सॉरी, ममता सिंह, ममता सिंह जो पुलिस अधिकारी रही, उनका नेतृत्व में पांच सदस्यों का एक दौरा सरंडा में होता है और देखता है कि नहीं, सही में यहाँ जो नहीं होना चाहिए वो हो रहा है या हुआ है। और उसी दरमियान सोनुआ में एक दरोगा हुआ करते थे कुजूर, राजेश कुजूर, उनसे भी हमारी मुलाकात हुई क्योंकि वो मॉनिटर कर रहे थे वो ऑपरेशन को। उन्होंने भी कहा कि नहीं, गलत हुआ है। अपना बयान में भी जब बयान हुआ, केस होने के बाद बयान हुआ, उसमें भी राजेश कुजूर जो है बोला कि गलत हुआ है। उसके बाद हम लोगों ने रांची गया, आईजी रेजी डुंगडुंग के पास गया। हम लोगों ने कहा कि सर झारखंड अलग राज्य हुआ आदिवासियों के लिए और आदिवासियों के साथ इस तरह का घटना हो रहा है, तो उसको देखा जाए। तो उन्होंने हम लोगों को बहुत सपोर्ट किया कि नहीं, हम ऐसा होने नहीं देंगे, सपोर्ट किया। और कमांडेंट के ऊपर जो है चार्जशीट, जिन्होंने जिसका नेतृत्व में अनाकोंडा चला, उसके ऊपर में जो है चार्जशीट हुआ।
और उसके बाद सरकार ने संज्ञान लिया और बोला कि नहीं, जो नक्सल गतिविधि में नहीं है उनके साथ इस तरह का अत्याचार नहीं होना चाहिए। और सरकार ने पहल किया, सकारात्मक पहल किया और सब कोई को फिर से गांव में बसने का बसाया गया। जयराम रमेश के साथ परिचय हुआ, बातचीत हुई और सरंडा के जितने भी जो प्रबुद्ध लोग हैं और साथ में ग्लेडसन के साथ बातचीत हुई रांची में, और उनका ये हम आप लोगों के लिए क्या कर सकते हैं। तब हम लोगों ने कहा कि भाई इस क्षेत्र का विकास जो आज़ादी के बाद भी सौ साल होने, पचहत्तर साल होने का, सॉरी, पचहत्तर साल होने के बाद भी इस क्षेत्र का विकास जो है नहीं हुआ है, तो इस क्षेत्र का विकास होना चाहिए, बेहतर स्कूल होना चाहिए, बेहतर अस्पताल होना चाहिए, आने जाने का कनेक्टिविटी सड़क है वो होना चाहिए, बिजली होना चाहिए, पानी होना चाहिए। तब जो है एक प्रोजेक्ट बना, सम-, सरंडा Development प्लान, उसमें हम लोगों ने काम किया और बहुत काम किया, बहुत सड़क भी बना। कई जो बेरोजगार युवती हैं उनको नर्स का ट्रेनिंग दिया गया, कई जो युवा है उसको आईटीआई का ट्रेनिंग दिया गया और कुछ लोग तो अभी सेटल भी हो गए। और उसी दरमियान सरंडा के जो लोग हैं, ग्रामीण हैं, ज़रूरतमंद लोग हैं, उनको आवास योजना सात छः हज़ार आवास योजना दिया गया, रेडियो दिया गया, साइकिल दिया गया, ताकि लोग वहाँ से आना जाना कर सके। रेडियो इसलिए दिया गया कि दुनिया से ये लोग भी जुड़े, तो ये हुआ। तो इस तरह से हम लोग जो है सरंडा में, अ, काम किए। जो अत्याचार है वो भी, अ, मोटा-मोटी ख़त्म हुआ, क्योंकि सीआरपीएफ भी बाद में समझने लगे कि ये लोग जो है मजबूरी में जो भी काम कर रहे हैं ये मजबूरी में है। तो इस तरह से सरंडा में जो है एक Development का शुरुआत हुआ। इसमें हम लोगों का जो है बहुत बड़ा योगदान रहा।